हेलो फ्रेंड्स, मैं सुषमा Healthy Sansaar में आपका स्वागत करती हूँ। अदरक के फ़ायदे बहुत हैं, पर एक व्यक्ति के लिए चार ग्राम अदरक ही सुरक्षित मानी जाती है। कुछ लोगों को चार ग्राम अदरक से भी परेशानी शुरू हो जाती है। हम लोग दाल, सब्जी, चाय, नॉनवेज सभी में अदरक डालना पसंद करते हैं। ऐसे में पता ही नहीं चलता कि कब हम अदरक की मात्रा ज़्यादा ले लेते हैं और यह नुकसान पहुंचा देती है। आइए आज हम जानते हैं कि अदरक की ज़्यादा मात्रा में ली जाए तो क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। पेट की समस्या बढ़ जाती है। अदरक की प्रकृति क्षारीय होती है और पेट की समस्या होने पर कच्चा अदरक या अदरक की चाय लेने की सलाह दी जाती है। लेकिन जब ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में हम अदरक का सेवन कर लेते हैं तो यह पेट की समस्या का कारण बन जाती है। सुबह-सुबह खाली पेट अदरक की दूध वाली चाय एसिडिटी को बढ़ाती है। लंबे समय तक ऐसा चलता रहा तब हमारी आंत बुरी तरह प्रभावित हो जाती है। इसके कारण पेट दर्द, अपच, पेट में जलन, गैस और सिर दर्द की समस्या देखने को मिलती है। भूख लगना भी बंद हो जाता है। पूरे दिन में चाहे किसी भी रूप में अदरक लिया गया हो, इसकी मात्रा चार ग्राम से कम होनी चाहिए। प्रेगनेंसी में अदरक का सेवन नुकसानदेह होता है। गर्भवती महिलाओं को सुबह-सुबह मितली की समस्या रहती है। इस तरह के मॉर्निंग सिकनेस में अदरक की चाय को अच्छा बताया गया है, पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि अदरक की मात्रा एक ग्राम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर गर्भवती महिलाएँ अदरक अपने भोजन में शामिल करती हैं तो गर्भपात यानी मिसकैरेज का चांस बन जाता है। अदरक की प्रकृति गर्म होती है। गर्भावस्था के दौरान अदरक का सेवन प्री मैच्योर डिलीवरी का कारण बन जाता है। गॉल ब्लैडर अर्थात पित्ताशय संबंधित किसी भी समस्या में अदरक का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अदरक पित्त के स्राव को बढ़ा देता है, जिससे पेट दर्द और उल्टी की समस्या शुरू हो जाती है। पाइल्स यानी बवासीर में यह नुकसानदायक होता है। जिन लोगों को पाइल्स की समस्या हो उन्हें अदरक का सेवन सोच समझ कर करनी चाहिए। एक तो अदरक गर्म तासीर की होती है और दूसरा इसमें ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो कम मात्रा होने के बावजूद रक्त संचार को बढ़ाकर शरीर के हर भाग तक पहुंच जाते हैं। खूनी बवासीर में यह ज़्यादा नुकसानदेह होती है। ब्लड प्रेशर की दवाई के साथ अदरक का सेवन खतरनाक होता है। अदरक में ब्लड प्रेशर को कम करने की प्रवृत्ति है। हाई बीपी की मेडिसिन के साथ जब अदरक का प्रयोग किया जाता है तब ब्लड प्रेशर नॉर्मल रेंज से नीचे आ जाता है। ऐसे में हार्ट पल्पिटेशन की शिकायत हो सकती है। जिनका बीपी लो रहता है उन्हें अदरक किसी भी रूप में नहीं लेनी चाहिए।
डायबिटीज़ की दवाई के साथ खतरनाक। जिन लोगों का शुगर लेवल बढ़ा हुआ है और वे शुगर लेवल मेंटेन करने के लिए मेडिसिन ले रहे हैं, उन्हें अदरक नहीं खानी चाहिए, क्योंकि अदरक में शुगर के लेवल को कम करने के गुण होते हैं। यह डायबिटीज़ की दवाई के साथ हस्तक्षेप करके हाइपोग्लाइसीमिया की परिस्थिति ला सकता है। ऐसे में शुगर का लेवल बहुत कम हो जाता है। जिनका शुगर लेवल ऑलरेडी कम रहता है, उन्हें तो अदरक बिल्कुल ही नहीं खानी चाहिए। अदरक खून को जमने से रोकती है। अदरक खून को पतला करने का काम करती है। यह कहा जा सकता है कि अदरक एस्पिरिन की तरह व्यवहार करती है। कुछ लोगों में ब्लड क्लॉटिंग की समस्या होती है और वो क्लॉटिंग को रोकने के लिए एस्पिरिन जैसी दवाइयाँ लेते हैं। अदरक उन दवाइयों के साथ हस्तक्षेप करके खतरनाक परिस्थिति उत्पन्न कर देता है। एक तरह से एस्पिरिन की डबल डोज कह सकते हैं। किसी भी प्रकार का ऑपरेशन हो तो ज़रूरी है कि 10 दिन पहले अदरक का सेवन बंद कर दें, नहीं तो ऑपरेशन के दौरान ब्लीडिंग रोकना मुश्किल हो जाता है। एसिडिटी को बढ़ाती है अदरक। अदरक की प्रकृति क्षारीय होती है और यह एसिड रिफ्लेक्स में आराम पहुंचाती है, पर जब ज़्यादा मात्रा में सेवन कर लिया जाए तो यह एसिडिटी का कारण बन जाती है। इससे सीने में जलन भी होती है और धीरे-धीरे एसिडिटी का रोग पनपने लगता है। पीरियड में ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है। अदरक का ज़्यादा सेवन करने से कुछ महिलाओं में पीरियड के दौरान ज़्यादा ब्लीडिंग हो सकता है, क्योंकि इसकी प्रकृति गर्म होती है और यह रक्त को पतला करने का भी काम करती है। कई बार पीरियड की साइकिल को भी बिगड़ते देखा गया है। नींद में परेशानी। रात के समय अदरक का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें जो मौजूद तत्व हैं वो नींद को डिस्टर्ब कर देते हैं और नींद आने में परेशानी हो जाती है। एलर्जी भी संभव है। कुछ लोगों को अदरक से एलर्जी होती है, उन्हें पता नहीं चलता, लेकिन अदरक का सेवन करने से उनमें श्वसन संबंधी समस्या आ जाती है, गला बंद होता है, होठ और जीभ में सूजन भी हो जाती है, खुजली और चकत्ते जैसी भी स्थिति देखने को मिलती है। ऐसे में उन्हें ध्यान रखना चाहिए और अदरक का सेवन तुरंत बंद कर देना चाहिए। भविष्य में भी ध्यान रखना चाहिए कि वो अदरक का सेवन ना करें। ये कुछ ध्यान देने वाली कंडीशंस हैं जिनमें अदरक लेने से पहले सोचने की ज़रूरत पड़ती है। आपको यह जानकारी उपयोगी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।